मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि supreme court का vakil kaise bane सकते हैं। llb कर लेने के बाद आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अधिवक्ता तो बन जाते हैं, वकील बन जाते हैं, लेकिन एक supreme court का vakil बनने के लिए कुछ प्रोसेस होते हैं, कुछ योग्यता होता है, उसका पूरा करने के बाद ही आप supreme court का vakil बन सकते हैं। डायरेक्ट कोई भी supreme court का vakil नहीं बन सकता है। आइए चलिए जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि supreme court me vakil बनने के लिए आपके पास llb का डिग्री होना चाहिए। यानी कि llb दो प्रकार का होता है, एक फाइव इयर्स llb होता है, एक थ्री इयर्स llb होता है। फाइव इयर्स में इंटर के बाद किया जाता है जो पाँच वर्ष का होता है, और थ्री इयर्स llb ग्रेजुएशन के बाद किया जाता है तो थ्री वर्ष का होता है। इसके बाद ll लेने के बाद यानी llb दो तरीके से किया जाता है, एक क्लेट के माध्यम से, एक डायरेक्ट किसी यूनिवर्सिटी में या किसी महाविद्यालय में एडमिशन लेके। लेकिन जो supreme court me vakil लोग बनते हैं वो अधिकतर क्लेट वाले विद्यार्थी होते हैं। क्लेट के जो माध्यम से आते हैं llb करके, वही supreme court me vakil बन पाते हैं। क्योंकि क्लेट में आप जाएंगे अगर आप supreme court में प्रैक्टिस करने के लिए, तो सबसे महत्वपूर्ण आपके अंदर इंग्लिश होना चाहिए, जो भाषा का सबसे महत्वपूर्ण योगदान है। अगर आपके पास इंग्लिश पे पकड़ नहीं है तो आप supreme court में जाने से कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप हाई कोर्ट में और supreme court में अच्छी मजबूत स्थिति में रहना चाहते हैं कि अच्छे अधिवक्ता बनके, तो इंग्लिश भाषा आपको बेहतर तरीके से आना चाहिए। क्लेट प्रतिवर्ष आयोजित होता है, कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट, और इसमें देश के जितने भी बाईस नेशनल लॉ कॉलेज है, जैसे Chanakya Patna law college, Bengaluru national law college या भोपाल का नेशनल लॉ कॉलेज, और जितने भी नेशनल यूनिवर्सिटी हैं, कॉलेज हैं, वो क्लेट के माध्यम से एडमिशन लिया जाता है और इसी के माध्यम से अधिकतर विद्यार्थी supreme court me vakil बन के जाते हैं। तो आप क्लेट के माध्यम से कर सकते हैं llb। इसके बाद llb कर लेने के बाद रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन आप जिस राज्य के मूल निवासी हैं उस राज्य के बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन फीस और उसका सारा डॉक्यूमेंट लगा देने के बाद आपको फिर एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिलता है, एक आइडेंटिटी कार्ड मिलता है जो दो वर्ष के लिए मान्य होता है। उस दो वर्ष में आपको all India bar exam pass करना होता है। ये पास कर लेने के बाद आप पूर्ण रूप से अधिवक्ता बन जाएंगे और एक अस्थायी अधिवक्ता बन जाएंगे। इसको बिना पास किए आप ना supreme court में वकालत कर पाएंगे और ना किसी कोर्ट में भी। और इस एग्ज़ाम के पास करने के बाद ही आप पूर्णतः अधिवक्ता बन पाते हैं। एग्ज़ाम पास कर लेने के बाद आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं है। लेकिन हाई कोर्ट से प्रारंभ होता है एक नई योग्यता के संबंध में। हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करने के लिए फाइव इयर्स का प्रैक्टिस होना चाहिए, यानी आप डिस्ट्रिक्ट लेवल का जो कोर्ट होता है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, उसमें पाँच इयर्स का आपका प्रैक्टिस का अनुभव अगर है तभी आप हाई कोर्ट में कोई केस लड़ सकते हैं, वरना नहीं लड़ सकते। या जो सेकेंड क्राइटेरिया है वो है कि हाई कोर्ट के किसी सीनियर अधिवक्ता के साथ आपका इंटर्नशिप हुआ हो और उसने, उस अधिवक्ता ने आपको केस लड़ने की परमिशन दी हुई है, तभी आप जाकर हाई कोर्ट में केस लड़ सकते हैं, वरना आप हाई कोर्ट में भी केस नहीं लड़ सकते हैं। इसके बाद जो अगला प्रक्रिया है कि supreme court का vakil kaise bane, आइए उस विषय को जानते हैं जो सबसे महत्वपूर्ण है कि supreme court का vakil kaise बनते हैं। हमारे लिए महत्वपूर्ण विषय था कि supreme court me vakil kaise bane। Supreme court एग्ज़ाम लेता है, यानी कि अगर आप supreme court me vakil बनने के लिए जाएंगे तो प्रतिवर्ष वहाँ पे एक एग्ज़ाम होता है, उस एग्ज़ाम को advocate on record exam कहा जाता है। ये पूर्णतः supreme court द्वारा आयोजित किया जाता है और इसमें कौन-कौन से भाग ले सकते हैं, उसकी योग्यता क्या है। देखिए, हाई कोर्ट में पाँच साल का अनुभव होना चाहिए। अगर आप supreme court में advocate on record exam देने जाएंगे तो हाई कोर्ट में पाँच साल का अनुभव होना चाहिए, न कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का। ये बात आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। इसके बाद पाँच साल का अनुभव होना चाहिए, या जो सेकेंड ऑप्शन है कि supreme court के किसी सीनियर advocate के साथ आपका पाँच साल तक का ही इंटर्नशिप रहा हो, यानी किसी supreme court के ही सीनियर advocate के साथ आप पाँच साल तक वकालत का पेशा सीखे हैं, तभी जाके आप advocate on record exam दे सकते हैं। इस तरीके से आप समझ गए होंगे कि supreme court me vakil kaise बनते हैं। एग्ज़ाम पास कर लेंगे तब जाके आपका रजिस्ट्रेशन जो होता है वो supreme court के सदस्य के रूप में हो जाता है। और supreme court का vakil बनना या अधिवक्ता बनना एक बहुत ही बड़ी महत्वपूर्ण बात होती है और इनकी कमाई लाखों में होती है। कोई भी अधिवक्ता अगर supreme court में vakil है उसकी कमाई लाखों में होती है और वहाँ पहुँच जाने के बाद किसी भी प्रकार की कोई गुंजाइश नहीं है कि किसी अधिवक्ता की कमाई नहीं होती है। ये एग्ज़ाम इसलिए दरअसल लिया जाता है क्योंकि supreme court देश का सर्वोत्तम न्यायालय है, तो यहाँ वैसे ही विद्वान अधिवक्ताओं की भी आवश्यकता होती है जो न्यायालय की भाषा समझते हों, न्यायालय की गरिमा बनाए रखें और एक बहुत ही विद्वान स्तर का उनकी सोच होना चाहिए। इसीलिए advocate on record exam किया जाता है और हाई कोर्ट में पाँच साल का प्रैक्टिस होना चाहिए। इन सारे बिंदुओं को मिलाकर ही supreme court में जो अधिवक्ता बनते हैं लोग, इसीलिए चुना जाता है। तो आप समझ गए होंगे कि supreme court में आप vakil kaise बन सकते हैं। कोई भी व्यक्ति डायरेक्ट llb करके केवल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में vakil बन सकता है, न हाई कोर्ट में न supreme court में। हाई कोर्ट में भी यही क्राइटेरिया है कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पाँच साल के लिए आपका प्रैक्टिस का अनुभव होना चाहिए या उतने साल के हाई कोर्ट के किसी advocate के साथ आपका इंटर्नशिप होना चाहिए। और supreme court का जब एग्ज़ाम देने जाएंगे advocate on record exam, तो पाँच साल का हाई कोर्ट में अनुभव होना चाहिए या फिर supreme court के किसी सीनियर advocate के साथ पाँच साल का इंटर्नशिप होना चाहिए।